हेलो नमस्कार, आप लोग का Final exam में स्वागत है। और यहाँ पर देखेंगे UPCATET प्रवेश परीक्षा 2023 के लिए सामान्य ज्ञान की जो टेस्ट सीरीज चले उसके टेस्ट थर्ड को तो फटाफट जुड़ेंगे और वन बाय वन सभी क्वेश्चंस को देखा जाएगा। आपकी स्क्रीन पर एक क्वेश्चन दिख रहा है, उसका आपको जवाब करना है कमेंट करके इसका सही उत्तर क्या होगा। बढ़ते हैं पहले प्रश्न की तरफ। पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर और यहाँ पर उत्तर करना है कि इसका सही उत्तर क्या होगा। फटाफट जवाब करेंगे, सही उत्तर क्या है। प्रश्न है, सौर मंडल का सबसे बड़ा ग्रह है, which is the largest planet in the solar system. तो सोलर सिस्टम में जो सबसे बड़ा ग्रह है उसकी बात करेंगे तो बृहस्पति हो जाएगा। ध्यान रखेंगे बृहस्पति। बृहस्पति का एक जो है आपका उपग्रह है, उसके अगर नाम की आपको बात करेंगे तो गैनीमीड इसका नाम है, गैनीमीड, जो कि पूरे सौर मंडल का, पूरे सोलर सिस्टम का सबसे बड़ा उपग्रह है। ठीक है, तो ध्यान रखेंगे ये जो है पूरे सोलर सिस्टम की बिगेस्ट जो है सैटेलाइट है। अगर बात करें सबसे ज़्यादा जो है उपग्रह किसके पास है तो शनि के पास है 82, और अगर बृहस्पति के पास बात करेंगे तो आप इसके पास है उन्यासी। तो इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है। मंगल के पास जो उपग्रहों की संख्या 2 है और बुध के पास उपग्रहों की संख्या 0 है। इसमें है फोबोस और डीमोस। डीमोस की बात करेंगे तो पूरे सौरमंडल का सबसे छोटा उपग्रह है, जो कि किसका उपग्रह है, मंगल का। तो इन चीज़ों को आपको ध्यान रखना है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर और यहाँ पर उत्तर करेंगे कि इसका सही उत्तर क्या है। चीन के साथ सीमा साझा करने वाला राज्य है नहीं करने वाला राज्य है। The state which does not share border with China is, यानी चीन के साथ जो सीमा नहीं बनाता है। तो चीन के साथ सीमा बनाने वाले राज्यों की अगर आप बात करेंगे पहले तो आपका सबसे ऊपर जो है एक यूनियन टेरिटरी है जो है कौन, लद्दाख है। तो एक तो हमारा ये हो गया लद्दाख, ओके। दूसरे की बात करेंगे तो हिमाचल प्रदेश है, दो राज्य हो गए। तीसरा आपका उत्तराखंड हो गया। उसके बाद चौथा जो है आपका कौन है, सिक्किम है। चौथे को ध्यान रखना है आपका कि कौन सा राज्य है जो चाइना से सीमा बनाता है, तो सिक्किम है। और जो पांचवा है, जो आखिरी है, उसका नाम की अगर आप बात करेंगे तो अरुणाचल प्रदेश है। तो अब इसमें जो पांचों हैं उन विकल्प में जो नहीं होगा वही आपका सही उत्तर। अरुणाचल प्रदेश भी है, सिक्किम भी है, उत्तराखंड भी। पश्चिम बंगाल यानी सीमा नहीं बनाता है किसके, चीन के साथ। चीन के साथ जो भारत की सीमा लगती है वो 3488 किलोमीटर की लगती है, तो इस चीज़ का भी ध्यान रखना है। चीन और भारत के साथ जो अंतर्राष्ट्रीय लाइन बनती है उसका नाम है मैकमोहन रेखा। मैकमोहन रेखा किसके किसके बीच में पाई जाती है, चीन और भारत के। चीन बीजिंग युआन, यानी चीन की राजधानी बीजिंग है और युआन यहाँ पर करेंसी चलती है। कभी-कभी आपको रिनमिनबी भी दे देगा।
अगला प्रश्न यहाँ पर और इसका उत्तर करेंगे कि इसका सही उत्तर क्या होगा, फटाफट बताएंगे इसके सही आंसर को। पृथ्वी के मध्य से गुजरने वाली अंतर्राष्ट्रीय रेखा है। The international line passing through the centre of earth is. तो जो पृथ्वी के बीचों बीच से गुजरती है, इस प्रकार से आप जब ग्लोब बनाओगे तो ये पृथ्वी के बीचों बीच से यानी पूरब से पश्चिम को जो खींची गई लाइन है जो मिड में है वो कौन है? विषुवत रेखा है, भूमध्य रेखा है, इक्वेटर है, ध्यान रखना है। ऊपर अगर साढ़े तेईस डिग्री देखोगे तो उसको जो है कहते हैं ट्रॉपिक ऑफ कैंसर कहते हैं, कर्क रेखा कहते हैं। और नीचे जो दक्षिणी गोलार्ध में खींची गई अंतर्राष्ट्रीय रेखा है वो है ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न यानी मकर रेखा। और यहाँ पर भारत स्थित है, यानी आपका कर्क रेखा भारत से गुजरती है। प्रश्न है, संसार की छत किसे कहा जाता है? What is called roof of the world. तो रूफ ऑफ वर्ल्ड जो कहा जाता है किसको कहा जाता है? तिब्बत के पठार को। ध्यान रखना है, तिब्बत के पठार को विश्व की छत भी कहा जाता है, संसार की छत कहा जाता है, जो कि विश्व का सबसे ऊंचा पठार है। भारत एक प्रधान देश है, India is a dominated country. अब देखिए यहाँ पे जो स्पेस दे रखा है उसमें आपको फील आउट करना है, तो फील इसमें क्या हो जाएगा? कृषि हो जाएगा, एग्रीकल्चर हो जाएगा, यानी आपका A option is the right option. Bharat एक कृषि प्रधान देश है। अगला प्रश्न स्क्रीन पर और उत्तर करेंगे कि इसका सही उत्तर क्या है। ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना हुई थी। When was the East India Company established. तो इन ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना जो है 1600 ईस्वी में की गई, 31 दिसंबर 1600 ईस्वी में की गई थी। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। और 1608 में जो है अंग्रेज भारत आए थे, इस चीज़ का भी ध्यान रखना है। 1492 में जो है पुर्तगीज आए थे, यानी वास्को डी गामा भारत आया था। मुरादाबाद किसके उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है? Moradabad is famous for production of. तो मुरादाबाद जो है पीतल के लिए फेमस है, पीतल के लिए प्रसिद्ध है, तो इसको पीतल नगरी के तौर पर भी जाना जाता है।
अंतरिक्ष में जाने वाले पहले व्यक्ति थे। The first person to go into space was, तो अंतरिक्ष में जो गया वो पहला पर्सन कौन था? यूरी गागरिन था। ध्यान रखना है, यूरी गागरिन पहले पर्सन थे, चाहे मेल फीमेल दोनों में देखेंगे। अगर महिला की बात करेंगे तो महिलाओं में जो पहले सबसे गई थी वो कौन थी? पहली महिला जो अंतरिक्ष में गई वेलेंटीना तेरेस्कोवा, ये भी कहाँ की हैं? रसिया की हैं। अंतरिक्ष में के बाद अगर आपको चंद्रमा पूछे तो चंद्रमा पे कौन है? नील आर्मस्ट्रांग गए हैं। अगर भारत की बात करें, पहले भारतीय पर्सन जो चंद्रमा पे गए वो कौन थे? राकेश शर्मा, ठीक है, ये भारतीय हैं। और भारत की तरफ से जो अंतरिक्ष में जाने वाले पहली महिला थी वो कौन थी? कल्पना चावला। ओवरऑल महिला पुरुष सबकी बात की जा रही है। प्रश्न, भारत का सबसे बड़ा मरुस्थल है, इंडिया लार्जेस्ट डिजर्ट इज, तो भारत का जो सबसे बड़ा मरुस्थल है उसकी अगर बात करेंगे तो कौन है? थार है। और विश्व का जो है कौन है? सहारा है। अशोक किस वंश से संबंधित था? Ashoka belong to which dynasty? तो अशोक जो है किस वंश से संबंधित था? अगर इसके सही आंसर की आपको बात करना है तो मौर्य वंश से संबंधित था। कौन? अशोक संबंधित था, ठीक है। और मौर्य वंश की स्थापना चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा की गई थी। और इस वंश का जो अंतिम शासक था कौन था? बृहद्रथ था। मौर्य वंश का अंतिम शासक बृहद्रथ था, तो ये भी ध्यान रखना है। अगला प्रश्न देखिए और अगले प्रश्न का उत्तर करेंगे कि इसका सही उत्तर क्या होगा। मेजर ध्यानचंद का जन्म हुआ था। Major Dhyanchand was born in, तो मेजर ध्यानचंद जो पैदा हुए थे कहाँ पे हुए थे? प्रयागराज में हुए थे, उत्तर प्रदेश प्रयागराज में। हॉकी के प्लेयर हैं। महाद्वीप है, द कॉन्टिनेंट इज, तो महाद्वीप है कौन इसमें से महाद्वीप आपका दिख रहा है? तो ऑस्ट्रेलिया एक देश और महादेश दोनों है, तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। अगर यहाँ पे महाद्वीपों की कुल बात करेंगे तो एशिया हो जाएगा, अफ्रीका, दक्षिण अमेरिका, उत्तरी अमेरिका और आपका उसके बाद यूरोप, ऑस्ट्रेलिया आपका हो जाएगा, अंटार्कटिका भी आपका आता है, ठीक है, तो ध्यान रखना है। सात जो है आपके कुल महाद्वीप हो जाएंगे। दाल अनुसंधान संस्थान कहाँ है? Where is the pulses research institute, तो कहाँ पे है? कानपुर में है। ध्यान रखना है कानपुर में। साग सब्जी अगर आपसे पूछेगा तो वाराणसी में हो जाएगा।
नौसेना दिवस मनाया जाता है, नेवी डे इज सेलिब्रेटेड ऑन। तो नौसेना दिवस मनाया जाता है, कब मनाया जाता है? चार दिसंबर को। ध्यान रखेंगे चार दिसंबर को नौसेना दिवस मनाया जाता है। चौबीस अक्टूबर को यूनाइटेड नेशन डे मनाया जाता है, संयुक्त राष्ट्र संघ दिवस मनाया जाता है। और आठ अक्टूबर की बात करेंगे तो एयरफोर्स डे, वायु सेना दिवस मनाया जाता है। और पंद्रह जनवरी की बात करेंगे तो इस दिन जो है क्या मनाया जाता है? तो थल सेना दिवस मनाया जाता है। ठीक है, थल सेना दिवस आप लिखेंगे, थल सेना दिवस। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। आगे बढ़ते हैं और अगले प्रश्न को देखेंगे कि अगला प्रश्न क्या है। अर्थशास्त्र का जनक किसे कहा जाता है? Who is called the father of economics. तो अर्थशास्त्र का जो जनक कहा जाता है किसको कहा जाता है? एडम स्मिथ में कहा जाता है। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना, एडम स्मिथ को अर्थशास्त्र का फादर कहा जाता है। गंगा नदी का उत्तर प्रदेश में प्रवेश है, the river Ganga enter Uttar Pradesh through. तो उत्तर प्रदेश में कहाँ से गुजरती है, कहाँ से प्रवेश करती है? तो बिजनौर से। तो ध्यान रखना है बिजनौर से, और बलिया से जो है एग्जिट लेती है यानी निकलती है। उत्तर प्रदेश में जो एग्जिट स्थान है वो कौन है? बलिया है। तटरेखा पर स्थित राज्य है, state located on the coast line. तो स्टेट जो तटरेखा पर स्थित राज्य है, तेलंगाना तो है नहीं, महाराष्ट्र आपका स्थित है, हरियाणा भी नहीं है, छत्तीसगढ़ भी नहीं है, यानी आपका बी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। टोटल कोस्टल स्टेटों की बात करेंगे नौ है, जिसमें गुजरात, महाराष्ट्र, कर्नाटक, गोवा, केरल, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा और आपका वेस्ट बंगाल है। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना कब हुई थी? तो इसकी स्थापना जो एक जुलाई उन्नीस सौ पचपन में हुई थी। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। उन्नीस सौ पैंतीस में आरबीआई की स्थापना की गई थी, ये भी ध्यान रखना है। उन्नीस सौ उनहत्तर में जो है चौदह प्रमुख बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया था, नेशनलाइजेशन किया गया था। उन्नीस सौ उनचास में आरबीआई का नेशनलाइजेशन हुआ था।
लोकसभा का जनक किसे कहा जाता है? Who is called in the father of Lok Sabha. तो लोकसभा का जो यहाँ पे जनक के रूप में जाने जाते हैं, कौन जाने जाते हैं? जी वी मावलंकर जाने जाते हैं, यानी फर्स्ट स्पीकर भी यही हैं और पहले लोकसभा अध्यक्ष भी यही रहे हैं। अगर महिलाओं में बात करेंगे तो मीरा कुमार जो है पहली लोकसभा अध्यक्ष बनने वाली महिला थी, तो इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है। और ये रहा आपकी स्क्रीन पर आखिरी प्रश्न, इसका उत्तर करेंगे कि इसका सही उत्तर क्या होगा। आईसीएआर एक संस्थान है, यह किसके अध्ययन से संबंधित? ICAR is an institute, it is related to the study of. तो आईसीआर में जो है बहुत सी पढ़ाइयाँ होती है, लेकिन प्रमुखता ये जो है किससे संबंधित है? एग्रीकल्चर से, कृषि से संबंधित एक संस्थान है, ठीक है। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। तो आपके सभी क्वेश्चन यहाँ पे कंप्लीट हो चुके हैं। इसके पीडीएफ के लिए आप टेलीग्राम पर जुड़ें ताकि आपको इसका पीडीएफ मिल जाए। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक देखते रहेंगे final exam with Ashish sir. Thank you.